नमस्कार दोस्तों, नरेंद्र गुप्ता के यूट्यूब चैनल पर एक बार आपका फिर से स्वागत है। पेश है bollywood की लेटेस्ट न्यूज। टाइगर हुआ जख्मी। जी हाँ, लेटेस्ट खबर टाइगर थ्री की शूटिंग से है कि सलमान खान जख्मी हो गए, उनकी बैक में चोट लगी है। इसके बावजूद शूटिंग जारी है। पाँच दिन की शूटिंग हो चुकी है और बैलेंस पाँच सात दिन और करनी पड़ेगी। शूटिंग जारी करने की एक ही वजह है कि सलमान और शाहरुख की कॉम्बिनेशन डेट्स नहीं मिल पाएंगी। सलमान ने खुद अपनी जख्मी पीठ का फोटो शेयर करते हुए लिखा, जब आपको लगता है कि आप पूरी दुनिया का वेट उठा सकते हैं, दुनिया तो छोड़ो, पाँच किलो का जिम का वेट नहीं उठा सकते। टाइगर जख्मी है। इस पर हमें सलमान खान की फिल्म का डायलॉग याद आता है, एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी तो मैं अपनी भी नहीं सुनता। उम्मीद है कि टाइगर जल्दी ठीक होकर लोगों के बीच नजर आएगा। आखिरकार टाइगर और पठान का मिलन हो गया। जी नहीं, इन दोनों की नई फिल्म टाइगर वर्सेस पठान शुरू नहीं हुई है, बल्कि ये फिल्म है टाइगर थ्री, जिसकी shooting last week Madh Island में शुरू हुई, जहां पर तीस करोड़ का एक बहुत ही महंगा सेट लगाया है फिल्म के प्रोड्यूसर आदित्य चोपड़ा ने। मुंबई के मड आइलैंड में तीन सेट लगाए गए हैं। एक जेल का इनसाइड का सेट है, एक दूसरा हिल का सेट है जहां केबल कार की शूटिंग की जाएगी, और एक लंबा सेट रोड का बनाया गया है जहां चेजिंग सीक्वेंस शूट किए जाएंगे। ये शूटिंग दस दिनों में कंप्लीट की जाएगी और जेल का सेट कंटिन्यूएशन है जिसकी शूटिंग यशराज स्टूडियो में कुछ महीने पहले की गई थी। टाइगर थ्री के निर्माता आदित्य चोपड़ा के मुताबिक टाइगर थ्री का एक्शन सीक्वेंस अभी तक का सबसे बेस्ट सीक्वेंस होगा। भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में ऐसी कोई भी फिल्म नहीं आई होगी जिसके मुकाबले ऐसा एक्शन सीन कभी शूट किया गया हो। ये एक्शन सीन फिल्म पठान के भी एक्शन सीन से कहीं कहीं ज्यादा दमदार और लंबा बताया जा रहा है। जेल के सीन को कोऑर्डिनेट कर रहे हैं कोरियन के स्टंट डायरेक्टर, और जो केबल कार की सीक्वेंस होगी उसके लिए खास तौर पे अफ्रीकन कंपनी को हायर किया गया है। फिल्म में मशहूर बॉडी बिल्डर वीरेंद्र सिंह का भी अहम हिस्सा है और आपको पता ही होगा फिल्म की हीरोइन है कैटरीना कैफ और विलेन बने हैं इमरान हाशमी। ये फिल्म रिलीज होगी दस नवंबर दो हज़ार तेईस को फ्राइडे के दिन, लेकिन दिवाली है दो दिन के बाद यानी कि बारह नवंबर। वैसे यशराज का दिवाली पर रिलीज पिछला रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहा। आपको पता ही होगा कि आठ नवंबर दो हज़ार अठारह को फिल्म रिलीज हुई थी ठग्स ऑफ हिंदुस्तान। ओपनिंग थी पचास करोड़ से की भी ज्यादा, लेकिन पिक्चर चौथे दिन ही गिरकर पांच करोड़ पे आ गई थी। और पिछले साल दो हज़ार बाईस में दिवाली पर दो फिल्में आई थी, अक्षय कुमार की राम सेतु और अजय देवगन की thank God, और दोनों ही फिल्में बुरी तरह फ्लॉप हुई थी। देखते हैं इस दिवाली पर टाइगर और पठान क्या गुल खिलाते हैं। Ranbir Kapoor Ki Film Animal का एक्शन सीन उड़ाया गया है फॉरेन फिल्म से। जो फर्स्ट लुक एनिमल का लॉन्च हुआ था उसमें रणबीर कपूर को दिखाया गया है कि वो सिगरेट पी रहे हैं और एक हाथ में कुल्हाड़ी है। डायरेक्टर संदीप रेड्डी ने ये सीन हूबहू उड़ाया है दो हज़ार चार की superhit action comedy film Kung Fu Hustle से। हमारे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का जवाब नहीं, कॉपी करके उसको चिपका देना इंडियन ऑडियंस को। Vicky Kaushal Chatrapati Shambhaji Maharaj के रोल में, प्रोड्यूसर दिनेश विजन, डायरेक्टर लक्ष्मण उटेकर और एक्टर विकी कौशल फिल्म में नजर आएंगे जिसका नाम है छावा यानी शेर का बच्चा। ये फिल्म आधारित होगी छत्रपति संभाजी महाराज की जीवनी पर और ये फिल्म फ्लोर पर जाएगी अक्टूबर से। इसके लिए विकी कौशल ने जबरदस्त ट्रेनिंग शुरू कर दी है लेनी, हॉर्स राइडिंग की, तलवारबाजी की और बाकी तैयारी जी भर कर कर रहे हैं। इन तीनों की फ़िल्म दर्शक देख सकेंगे वैसे जरा हटके जरा बचके, जो दो जून को रिलीज़ हो रही है। मिस्टर विकी, हिस्टोरिकल फ़िल्म है, संभाल कर तैयारी कीजिएगा, कोई विवाद खड़ा नहीं हो जाए, क्योंकि अक्सर हिस्टोरिकल फ़िल्म पर कई सारे विवाद खड़े होते हैं, फ़िल्म बंद होती है, कटिंग छाट करनी पड़ती है। उम्मीद है कि आप तीनों लोग इस बात का ध्यान रखकर ही फ़िल्म बनाएँगे। The Kerala story से सुप्रीम कोर्ट ने हटाया बैन। वेस्ट बंगाल ने फ़िल्म को बैन कर दिया था, सुप्रीम कोर्ट ने उसे हटा दिया है। साथ ही तमिलनाडु सरकार से कहा है कि थिएटर को सुरक्षा प्रदान करना सरकार का काम है, अगर किसी को फ़िल्म पसंद नहीं है तो मत देखे। साथ ही दूसरी याचिका जिसमें केरला हाईकोर्ट ने फ़िल्म को बैन करने से इनकार कर दिया था, उसकी सुनवाई अब मध्य जुलाई में होगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अब खुद इस फ़िल्म को देखना चाहता है। जब हम बॉक्स ऑफ़िस की बात करते हैं तो फ़िल्म का बिज़नेस रहा करीब एक सौ पैंसठ करोड़, फ़र्स्ट वीक का 80 करोड़, सेकंड वीक का 85 करोड़ और यकीनन थर्ड वीकेंड पे पिक्चर 200 करोड़ क्रॉस कर जाएगी।